नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं रोज़ की तरह कुछ ऐसे किचन के टिप्स जिससे कि हम अपने ढेरों पैसे बचा सकते हैं और बीमारियों से भी हम बच सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए हम आप लोगों के साथ में शेयर करते हैं पहली टिप्स। पहली टिप्स हमारी क्या है, जैसे कि नींबू हम सभी के घर में यूज होता है। तो सबसे पहले तो आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो हमारा देखते हैं, किस गाँव किस शहर से, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो जैसे आधा नींबू हमने काट लिया है, आधे नींबू को काटने के बाद में छिलके को हम फेंक देते हैं। कोई भी हो छिलका हमेशा फेंक ही दिया जाता है। ज़्यादा नींबू होते हैं तो छिलके का हम अचार बना सकते हैं, लेकिन अगर एक नींबू काटते हैं तो उसको हम फेंक देते हैं। तो उसको हम क्या करेंगे, इस तरह से इसका बीज का सब निकाल लिए हैं। उसके बाद में एक बत्ती ले लीजिए, गोल बत्ती ले लीजिए और उसके बाद में गोल बत्ती इसके अंदर रख देंगे। रखने के बाद में हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का तेल। थोड़ा सा तेल डालना है जितने में हमारी ये बत्ती भीग जाए, ज़्यादा नहीं डालना है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इसको इस नींबू के अंदर बत्ती और तेल का क्या काम है, तो आप लोग आगे देख आगे देखते रहिए। ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। आपके घर में जितने भी मच्छर होंगे बिल्कुल भाग जाएंगे। अब एक छोटी सी दियाली ले लीजिए, चाहे तो आप पूरा नींबू ले सकते हैं, ऊपर का काट करके निकाल दीजिए, नहीं तो आधे नींबू में भी ये काम हो जाता है। तो इस तरह से हम इसको कर लेंगे। उसके बाद में ये हमने पाउडर बना करके रखा है, इसकी लिंक हम अपने डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। तो ये मच्छर भगाने के लिए बहुत ही कारगर है। तो इसके लिए इसमें हम थोड़ा सा डाल देंगे, एक चुटकी ही डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, क्योंकि नींबू में हम डाल रहे हैं तो हमारे घर के जितने सारे मच्छर होंगे वो सारे भाग जाएंगे। और हमारे घर में जब मच्छर नहीं होंगे तो बीमारियां भी बहुत कम आती हैं, क्योंकि मच्छर बहुत ज़्यादा इस समय हो गया है। तो इसके लिए ये बहुत ही यूज़फुल टिप्स है। आपके घर में नींबू तो पड़ा ही रहता है। अब इसको हम क्या करेंगे, इसको जला करके आप जहाँ भी आपको लगे कि सबसे ज़्यादा मच्छर हैं, कमरे में या जहाँ बच्चे पढ़ाई करते हैं, स्टडी रूम में, कहीं भी आप इसको रख देंगे तो ये जब तक जलेगा उसके बाद में इसकी गंध से जितने मच्छर होंगे वो सब मर जाएंगे और घर के बाहर भी भाग सकते हैं। तो इस तरह से आप यूज कर सकते हैं। तो देखिए मैं इसको अपने कमरे में रख रही हूँ, टेबल के ऊपर आप रख दीजिए या अलमारी में रख दीजिए, बाहर कहीं भी रख दीजिए। इसके जितनी भी स्मेल होगी उससे मच्छर हमारे घर से बिल्कुल भाग जाएंगे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये टिप्स ज़रूर पसंद आई होगी। मुझे तो बहुत पसंद आई है, तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, मुझे अच्छी लगे तो लाइक भी करना। तो चलिए अब जो ये नींबू का बचा हुआ रस है उसको हम यूज करते हैं। तो इसमें हम डाल लेंगे दो चम्मच जो हमारा निरमा होता है, कोई भी निरमा ले लीजिए जिससे हम कपड़े वॉश करते हैं, वो वाला निरमा ले लिए हैं। उसके बाद में एक चम्मच ले लेंगे बेकिंग सोडा और एक चम्मच बेकिंग सोडा जो मीठा सोडा होता है जिसको हम खाने में यूज करते हैं। उसके बाद में लेंगे एक चम्मच नमक, जो हम डेली यूज करते हैं नमक, वही वाला नमक ले लेंगे एक चम्मच। और इसको हम मिला करके अच्छे से एक बना करके तैयार कर लेते हैं। इसमें पानी नहीं मिलाना है, इसमें नींबू का रस है, इसीलिए इसको हम पहले चम्मच से मिक्स कर देंगे। उसके बाद में हाथ से इसको अच्छे से हम रगड़ के मिक्स करेंगे, जिससे कि ये अच्छा सा एक, बहुत ज़्यादा ना गीला होना चाहिए ना ज़्यादा सूखा। तो आप लोग सोच रहे होंगे इसका क्या करेंगे, तो इसका ये बहुत ही यूज़फुल है। एक बार ज़रूर ट्राई करना आप लोग और मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। ये बहुत ही काम का है।
क्योंकि कोई भी कठिन काम हो या मुश्किल काम हो उसको आप आसानी से कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इसको गीला गीला मिक्स करके तैयार कर लिया है। अब क्या करेंगे, चलिए जो पुरानी दियाली होती है उसको एक दियाली को हम ले लेते हैं और उसको हम इसके अंदर अच्छे से दबा दबा के भर देंगे। अब इसको दबाने के बाद में आप सोचेंगे इसका क्या होगा, तो इससे आप दबा करके पहले रख दीजिए। उसके बाद जब ये सूख जाएगा तो ये बहुत बहुत ही काम आएगा आपके किचन के, बहुत कठिन से कठिन काम को मुश्किल आसानी से कर सकता है, चुटकियों में कर सकते हैं। तो इसको पहले सूख जाने देते हैं। उसके बाद में क्या होता है, कभी-कभी तवा हम धुल के तो रख देते हैं लेकिन उसमें जंग लग जाती है और तवा के दाग भी नहीं छूटते हैं। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, जब ये सूख जाए उसके बाद में इस पर थोड़ा सा एक दो बूंद पानी डाल करके आप इसको रगड़ देंगे तो आपका तवा एकदम चमक जाएगा और बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा, चाहे जितना जला हुआ तवा हो, और आप इस तरह से इसको चमका सकते हैं। और इसको ये आपका एक महीने चल सकता है, चाहे एक महीने से ज़्यादा भी चल सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा नहीं लगेगा, थोड़ा सा इसे रगड़ेंगे क्योंकि मिट्टी जो होती है इससे हमारे लोहे के बर्तन बहुत जल्दी चमकते हैं। तो इस तरह से इसको हम रगड़ दिए हैं। अब चलिए इसको धुल के रख देते हैं और इसको फिर से सुखा करके रख दीजिए और फिर तवा धुलने के काम में इसको ले सकते हैं। आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, आपका तवा एकदम चमकता रहेगा इसी तरह। तो ये भी टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस तरह से इसको सुखा करके आप रख लीजिए और उसके बाद दोबारा ही इसको यूज कर सकते हैं। छोटी छोटी होती हैं लेकिन बहुत ही काम की टिप्स होती हैं। तो चलिए दूसरी टिप्स हमारी है कि नया झाड़ू हम ले करके जब आते हैं तो इसमें क्या होता है, ये जो साइड से होता है इसमें कचरा भी निकलता है और दूसरी बात है जितना झाड़ू लगाते नहीं हो उससे ज़्यादा तो इसमें गंदगी निकलती है, तो ये किनारे से ये निकलने लगता है। इसके लिए हम क्या करेंगे, तो इस तरह से इसमें हम एक ले लेंगे टेप, जो भी टेप आपके पास हो, ये मेरे पास ग्रीन वाला टेप है, ये काफ़ी अच्छा होता है। तो इसको हम इस तरह से साइड में दो तीन परत इस पर चिपका देंगे। इससे होगा क्या, जो साइड से हमारे निकलता है झाड़ू जल्दी निकलने लगता है, टूटने लगता है, वो नहीं टूटेगा। तो इस तरह से आप तीन चार बार लपेट करके उसके बाद कट करके इसको चिपका दीजिए। और चाहे तो आप एक बलून ले लीजिए और उसके ऊपर का हिस्सा भी इसमें लगा सकते हैं, लेकिन बलून निकल सकता है, लेकिन टेप हमारा इतना अच्छे से कवर हो जाएगा जिससे कि झाड़ू हमारा बहुत जल्दी नहीं टूटेगा। अब अगर इसमें गंदगी जो निकलती है, नया झाड़ू जब भी होता है, क्योंकि धनतेरस में हर कोई झाड़ू खरीदा है, तो उसको हम इस तरह से कोई भी पिलो कवर ले लीजिए, जो भी आपका ख़राब पिलो कवर हो, और इसको रखने के बाद में एक ताला ले लीजिए, उस ताले की सहायता से इस तरह से इसको हम थोड़ा सा ऐसे कर देंगे। तो इससे थोड़ा सा करेंगे, उसके बाद में देखेंगे आप सारी गंदगी इसकी निकल जाएगी। जितने में इसमें फूल होते हैं वो निकल जाते हैं। जब फूल निकल जाते हैं तो झाड़ू लगाओ तो गंदगी नहीं रह जाती। अभी आपको दिखाते हैं कितना ढेर सारा इसमें कचरा निकला है। और उसके बाद में होता है कि जैसे पूजा घर में रखा हुआ है, रखा हुआ था तो इसमें चींटियाँ लग जाती हैं, या झाड़ू लगाते हुए कोई मीठी चीज़ इसमें लग गई, जैसे चाय गिर गई हो या कुछ भी हो गया। तो ये देखिए आप देख सकते हैं कितना ढेर सारा कचरा निकला है। अब इसमें बिल्कुल भी कचरा नहीं निकलेगा, आपका झाड़ू एकदम फ्रेश रहेगा और कहीं भी कभी भी गंदगी नहीं आएगी।
क्योंकि चाहे जितना साफ़ करें तो आप देख सकते हैं इसमें ज़रा सा भी कचरा नहीं दिख रहा है। तो चलिए अब क्या होता है, जैसे कभी-कभी हमारी झाड़ू में कोई मीठी चीज़ लग जाती है, उसके लिए हम क्या करेंगे, एक पुराना दिया ले लेंगे, जो दिया हम यूज कर यूज कर चुके हैं उसी दिया को ले लेंगे और इसको हम greater पे एक छोट एक डेढ़ चम्मच के करीब इसमें हम पाउडर बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए ढेर सारा पाउडर बन के तैयार हो गया है। इससे हमारा greater भी तेज़ हो जाता है और हमारा ये पाउडर भी बन के तैयार हो जाता है। अब हम इसमें मिला लेंगे एक चम्मच हल्दी और एक चम्मच इसमें मिलाएंगे हम बेकिंग सोडा। आप सोच रहे हैं ये जो है बेकिंग सोडा और हल्दी जो होती है इससे हमारे में चींटियाँ बिल्कुल भी नहीं आती। कहीं भी चींटी हो तो वहाँ पे ये पाउडर बना करके अगर आप डाल देंगे तो आपके घर में भी चींटियाँ नहीं दिखाई देंगी। तो इस तरह से इसको मिक्स करने के बाद में हम इस झाड़ू के ऊपर रख देंगे और ये काम हमें रात में ही करना है, दिन में नहीं करना है। तो रात में इस तरह से इस पर डाल करके और रख दीजिए। रखने के बाद में आप देखेंगे कि इस पर चींटियाँ कभी भी नहीं आएंगी आपके झाड़ू पे और आपका झाड़ू भी एकदम फ्रेश अच्छा बना रहेगा। तो ये सालों साल आपका झाड़ू चलने वाला है। इस तरह से आप ये टिप्स अपना करके अपने झाड़ू को और फिर इसको ऐसी जगह रख दीजिए जहाँ पे हाँ पैर ना लगने पाए। तो इस तरह से देखिए मैं साइड में रखती हूँ। अगली टिप्स है हमारी, जैसे कि हम पत्ता गोभी लेकर के आते हैं तो इसको एक एक पत्ता छुड़ाओ, उसके बाद कट करो, तो इससे हमारा बहुत समय लगता है। तो चलिए इसके लिए हम क्या लेकर के आए हैं कि एक छोटा गिलास ले लीजिए, छोटा बड़ा जो भी हो आपके पास धार वाला गिलास हो, उसको हम इस तरह से गिलास की सहायता से इसको हम इस तरह से कट करेंगे। तो इससे हमारा बिल्कुल भी पाँच मिनट में आप ढेर सारे कद्दू इसको हम काट सकते हैं। चाहे जितना पत्ता गोभी हो, चाकू से काटते हैं इतना बारीक नहीं कटेगा और ग्लास से हम बहुत जल्दी से काट लेंगे और बहुत बारीक कट जाता है। चाहे आप इससे मोमोज बनाएं या सब्जी बनाएं, कुछ भी बनाएं, तो इससे हमारा बिल्कुल भी समय नहीं लगता है और हमारा काम भी बहुत आसान हो जाता है। तो आप देख सकते हैं कितनी जल्दी हम पूरा पत्ता गोभी काट करके तैयार कर दिए हैं। तो ये छोटी-छोटी टिप्स होती हैं और हमारे किचन के इतने काम आसानी से हो जाते हैं। अगर हम फॉलो करके चलते हैं तो हमारा काम बहुत ही आसानी से हो जाता है और हम अपने लिए भी समय निकाल सकते हैं, क्योंकि हम औरतों के लिए समय निकाल पाना बहुत ही कठिन दिखता है। तो इस तरह से देखिए कितना बढ़िया हमारा पत्ता गोभी कट गया है। और अगर लगे कहीं भी थोड़ा सा बड़ा है तो उसको इस तरह से गिलास से आप दोबारा कट कर सकते हैं। इससे आपको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, क्योंकि चाकू से बहुत टाइम लगता है, चाहे जितना जल्दी करने की सोचो लेकिन बड़ा-बड़ा ही होता है। तो इस तरह से देखिए काट करके हमने तैयार कर लिया है और उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आए तो लाइक करना और फिर मिलेंगे इसी तरह की टिप्स।